Hey guys, good evening. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के vocab समाधान शो में। दोस्तों आज का शो आपके लिए फिर से बहुत ही खास है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम ओरिएंटेड 60 से 70 वर्ड्स एक ही क्लास में लर्न करा के भेजूंगा, इस बात की गारंटी है मेरे साथ। दोस्तों सेशन को लास्ट तक अटेंड करें, एक सेकंड के लिए भी स्किप मत करिएगा। ये शो, ये सेशन आप सबके लिए बहुत काम आएगा। लास्ट तक अटेंड करें और एक एक पॉइंट, एक एक वर्ड जिस तरीके से मैं आपको सिखा रहा हूं, बस अपने आप को उसी दिशा में बहने दें और एक एक वर्ड को यहां से सीख कर जाए अच्छे तरीके से, ठीक है। सो गाइस, शो का नाम है vocab समाधान। एज आप सब जानते हो, vocab का समाधान केवल यहीं पे मिलेगा, यानी एग्जाम के लिए सारी चीजें, कोई एक दो चीजें नहीं, बल्कि एग्जाम में vocabulary की सारी चीजें यहां पर आपको मिलेगी दोस्तों, ठीक है। सो इमेज और ट्रिक के साथ सब कुछ याद करें, जो लिखी हुई है टैगलाइन ये यहाँ पे प्रूफ होगी। अगर आप पहली बार हैं तो आपको कुछ देर में ये चीज रियलाइज हो ही ना जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई लोग। ओके, चलो भैया फिर शुरुआत करते हैं और एक एक करके सारी चीजें कवर करते हैं। थॉट ऑफ द डे से हम आज की शुरुआत करेंगे, यानी एक मोटिवेशनल सा विचार, एक मोटिवेशनल सा थॉट जो आपकी शाम सुबह को मोटिवेट करके रखेगा। कुछ सिनोनिम, एंटोनिम, वन वर्ड सीखेंगे, कुछ एरर, ईडियम, पैराजंबल करेंगे, स्पेलिंग टेस्ट करेंगे, सरप्राइज ज्ञान करेंगे और आपके लिए आर्टिकल डिस्कशन भी करेंगे, ठीक है। आर्टिकल डिस्कशन, आप सोच के देखो एक सेशन के अंदर इतनी सारी चीजें है ना, सब कुछ कवर हो जाता है सिंगल सेशन में दोस्तों। ये शो की टाइमिंग है 5 बजे, हर रोज 5 बजे होता है ये शो, वीक में 6 दिन होता है ये 5 बजे शो। सो आप सभी लोग प्लीज डेली बेसिस पे टाइम पे आए, 5 बजे का शो अटेंड करें, खुद अटेंड करें और दूसरों को भी भेजें, दूसरों को इसका लिंक जरूर भेजें, ठीक है ना, ताकि वो भी अटेंड कर सकें इस शो को, राइट एवरीबॉडी। आज का मोटिवेशनल थॉट क्या कहता है? कहता है कि जिंदगी में जीतने के लिए जिद होनी चाहिए, जिंदगी में जीतने के लिए जिद होनी चाहिए, हारने के लिए तो एक डर ही काफी है, हारने के लिए तो एक डर ही काफी है। कितनी बड़ी बात है यार, जिंदगी में जीतने के लिए तो जिद होनी चाहिए, हारने के लिए तो एक डर ही काफी है। अगर आप डर रहे हैं किसी चीज के, किसी भी चीज से, एग्जाम के रिजल्ट से, प्रिपरेशन से, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से, vocab से, ग्रामर से, मैथ से, रीजनिंग से, जीएस से, उसके भी इतना ब्रॉड सिलेबस देख देख कर उन चीजों से, तो भाई साहब डर ही काफी है हारने के लिए। जीतने के लिए तो जिद चाहिए, जिद है तो डर नहीं होगा, और डर है तो जिद पाल ही नहीं पाओगे, कुछ भी कर लो आप। दो में से एक ही रहती है, जो बड़े बुजुर्ग कह गए हैं ना, एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकती, एक म्यान में एक ही तलवार रहेगी। तो डर और जिद दोनों बिल्कुल अलग-अलग हैं, एक आएगा तो दूसरा अपने आप निकल जाएगा। डर आएगा तो जिद नहीं आ पाएगा, और जिद है तो डर की मजाल है वो अंदर घुस सके आपके, नहीं ना। हमेशा मोटिवेटेड होके काम करो और फिर देखो अपने आप सिलेक्शन होते हुए आप एग्जाम से पहले एग्जाम क्रैक करने का एहसास होगा, रिजल्ट देखने से पहले सेलेक्ट होने का एहसास होगा। करके देख लो आप, ठीक है मेरे दोस्तों। आज जो वर्ड हम पढ़ेंगे दैट वर्ड इज कोवेनेंट, बहुत ही अच्छा वर्ड है, दैट्स अ नाउन, ये एक नाउन है दोस्तों। प्रॉमिस इसकी मीनिंग होती है समझौता भी हम कहते हैं। हम काफी वर्ड्स एज अ सिनोनिम और बहुत सारे इंपॉर्टेंट एंटोनिम्स यहां पर याद करेंगे, वो भी इमेज और ट्रिक के साथ। हर एक शब्द रटा दूंगा आपको अगले कुछ मिनट के अंदर। तब तक आप थोड़ा मेरे साथ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन एंजॉय कीजिए। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सबसे पहला सब्स्टिट्यूशन है स्टडी ऑफ साउंड्स। साउंड्स के स्टडी को क्या कहते हैं? साउंड्स, साउंड्स की स्टडी आप सुनते हैं, साउंड्स की स्टडी को क्या कहते हैं? हम उसे कहते हैं एकॉस्टिक्स। एकॉस्टिक्स मींस होता है ध्वनि विज्ञान। बच्चे इसकी स्पेलिंग थोड़ा लिख लो, ए सी ओ एको, acoustics, acoustics, A C O U S, acous और टी आई सी एस। देखो टिक्स तो आसान है, एकॉस की स्पेलिंग में गलती हो सकती है आपसे, तो इसकी स्पेलिंग लिख लिख कर प्रैक्टिस कर लें अभी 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 तुरंत कमेंट बॉक्स में बार बार लिखें A C O U S, A C O U S. देखो my dear students, O U S ये किसी भी वर्ड के लास्ट में लगाते हैं ना, जैसे बहुत सारे शब्द होते हैं जिनके लास्ट में हम ओ यू एस लगा के उसको एडजेक्टिव बनाते हैं। तो सबसे पहले ए सी लिखो, ए सी अकाउंट जैसे लिखते हैं, फिर ओ यू एस लिखो, ठीक है, और टी आई सी एस लिख दो। अब तो याद रहेगा ना, एकॉस्टिक्स ध्वनि विज्ञान, एकॉस्टिक्स यानी कि ध्वनि विज्ञान, ध्वनि विज्ञान, ध्वनि विज्ञान, ध्वनि विज्ञान। Acoustics study how sound moves through different materials, कैसे साउंड डिफरेंट मटेरियल्स से मूव करता है, इन चीजों का अध्ययन कहते हैं, इस चीजों का अध्ययन को कहते हैं एकॉस्टिक्स, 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 ठीक है। सेकेंड है a statement which is accepted as true without proof. एक स्टेटमेंट जिसको बिना किसी प्रूफ के सही सही एक्सेप्ट कर लिया गया। A statement, a statement which is accepted, जो एक्सेप्ट किया गया है एज ट्रू, सही सही, विदाउट प्रूफ, उसे हम कहते हैं एक्सियोम। एक्सियोम मींस होता है, एक्सियोम मींस होता है स्वयं सिद्ध है वो, उस वो स्वयं सिद्ध है, हमें उसमें कुछ कहने की करने की जरूरत नहीं है। एक statement which is accepted as true without proof.
जैसे देश में हंगामा मचा पड़ा है, मोटिवेशनल स्पीकर्स आपस में लड़े पड़े हैं, तो किसी एक मोटिवेशनल स्पीकर पे यह इल्जाम लग रहा है कि इन्होंने गरीबों को, जो बेचारे जिनके पास पैसे नहीं थे, जो कुछ नहीं कर सकते थे, जिनको मात्र कुछ हजार की नौकरी चाहिए थी, उनको बिजनेसमैन का सपना दिखा के उनके लोगों ने उनके साथ छल किया, राइट। तो उनके इतने बड़े लेवल पे जब कोई भी आदमी बोलता है तो उनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया एक स्टेटमेंट अपने में ही स्वतः सिद्ध है, किसी प्रूफ की जरूरत नहीं है, इसलिए लोगों ने यकीन किया और डेढ़ लाख लोग का मामला है कुछ इस तरीके से मार्केट में चल रहा है। तो एक स्टेटमेंट विच इज एक्सेप्टेड, एक ऐसा स्टेटमेंट जो एक्सेप्ट किया गया है एज ट्रू, सही सही, विदाउट प्रूफ, बिना किसी प्रूफ का, और उसको लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया। तो गाइस उसे कहते हैं axiom, A X I O M. लिख लीजिए प्यारे बच्चे, बहुत ही अच्छा वर्ड है, A X I O M. Axiom means होता है स्वयं सिद्ध, स्वयं सिद्ध, स्वयं सिद्ध, right everybody. The axiom is a hypothetical elementary particle in particle physics, ठीक है। तो ये आपके सामने हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आइए दोस्तों। अगला है fear of riding in car. बहुत सारे लोगों को कार चलाने में डर लगता है, बहुत डर लगता है, बहुत सारे लोगों को सच में कार चलाने में बहुत डर लगता है, उसे हम कहते हैं अमेक्सोफोबिया, वाहनों में सवारी करने का डर। जिनको नहीं लग, जिनको बहुत डर लगता है, मतलब उन कहते हैं ना ना हम ना बैठ पाएंगे गाड़ी में, तो उनको बहुत डर लगता है, जिनको जो कार से हमेशा दूर रहते हैं, कार में बैठना या चलाना दोनों तरीके से डरते हैं, उनको अमेक्सोफोबिया कहते हैं। Amaxo, A M A X O, amaxo and plus phobia, phobia की स्पेलिंग तो बेसिक ही है। सो amaxo, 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 A M A X O, amaxophobia, phobia से डर आ गया, अमेक्सो से वाहन हो गया, अमेक्सोफोबिया वाहन से डर। Amaxophobia is the fear of riding in और बीइंग अराउंड कार्स, कार के आसपास होना या उसमें सवारी करना, उससे आना जाने में भी डर लगता है, उसे कहते हैं। नेक्स्ट है place where cows are sheltered, एक ऐसी जगह जहां पे गायों को रखा जाता है, हम उसे क्या कहते हैं? A place where cows are sheltered, एक ऐसी जगह जहां पे काउज को रखा जाता है, गायों को रखा जाता है, उसको गौशाला कहते हैं। English में बायर कहा जाता है, B Y R E, B Y R E, byre. Byre means होता है गौशाला। बहुत सारी गाय, देखिए बहुत सारी गायें हैं, है ना। उत्तर प्रदेश में योगी महाराज ने ऐसे बहुत सारी गौशालाएं बनवा दी है दूसरों की मदद से, दूसरों को बोलकर कि वहां पे आप देखेंगे बहुत सारी गौशालाएं हैं, बहुत सारी गायें वहां पे पाई जाती है, उनको उसको बायर कहते हैं।
आप इस्कॉन टेंपल में जाएंगे, ज्यादातर इस्कॉन टेम्पल्स में बायर पाया जाएगा, गौशाला पाई जाती है। मथुरा में बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे अपने अपने आश्रम में गौशाला बनवा रखी है। तो गौशाला को क्या कहेंगे? Byre, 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 B Y R E, byre. Byre means होता है गौशाला। The farmer keeps his cows in the byre. Farmers जो हैं अपने गायों को गौशाला में रखते हैं। नेक्स्ट है wrap or cover for warmth. कोई भी चीज को रैप किया गया या कवर किया गया फॉर वार्मथ, थोड़ी गर्मी लगने के लिए। रैप किया या कवर किया गर्मी लगने के लिए, उसको मफल कहते हैं, यानी कि ओढ़ना। आप एक चीज देखते होंगे, मफलर इस्तेमाल करते हैं हम लोग। मफलर जिसको कान में बढ़िया से एकदम मुरैठा बांध लेते हैं, ऐसे किए फिर ऐसे कर लिए। अरविंद केजरीवाल जी को आपने देखा ही होगा, मफलर बांधते हैं। तो मफलर उसका नाम इसीलिए पड़ा है क्योंकि वो आपके कानों को गर्मी देता है दोस्तों, वो कानों को गर्मी देता है। तो आप मफलर को मफल करते हैं। मफल का मतलब उसको ओढ़ते हैं, ओढ़ते हैं ताकि कानों को गर्मी मिल सके। रैप करते हैं या कवर करते हैं फॉर वार्मथ, गर्मी पाने के लिए। उस गर्मी पाने के लिए जो रैप करना है या कवर करना है, जिसको ओढ़ना कहते हैं, that is muffle, M U double F L E, muffle. The thick curtains help muffle the noise from outside. Thick curtain से कुछ तो मदद हुई, जो बाहर से नॉइज आ रहा है उसको मफल करने में, उसको ढकने में। आपको मैंने पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस पढ़ाए हैं। इधर साइड ये जंबल्ड में है। मैं आप सभी से चाहूंगा कि आप इसको सही ऑर्डर में सेट करें उनके हिसाब से, कौन सा कौन से नंबर पे आएगा। चलिए शुरू हो जाइए दोस्तों, बताइए फर्स्ट नंबर पे कौन सा, सेकंड कौन सा, थर्ड कौन सा, फोर्थ कौन सा। Everybody just answer quickly, everybody just answer quickly. जैसे स्टडी ऑफ साउंड्स को हम इनमें से कौन से वर्ड बोलेंगे? स्टडी ऑफ साउंड्स कौन सा है इसमें? ऐसे ही उसका नंबर लिखिए, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा सेट करिए। Lovely, lovely guys, lovely. Here we have its correct order. एक बार सही ऑर्डर में इसको पढ़ लीजिए सारे बच्चे, एक बार सही ऑर्डर में पूरा पढ़ लीजिए। Immediate revision works a lot. हो गया, सभी ने पढ़ लिया, बढ़िया, बहुत अच्छे। Okay, now the time is to learn vocabulary. अब शुरू करते हैं vocabulary. जैसे सबसे पहला वर्ड है कोवेनेंट, जिसका मतलब होता है प्रॉमिस करना, समझौता करना या प्रॉमिस, दोनों ही होता है, है ना। आपस में ये प्रॉमिस कर रहे हैं, आपस में समझौता कर रहे हैं, संधि कर रहे हैं, उसको हम कोवेनेंट कहते हैं। तो सी ओ वी ई, कोवे और nant, N A N T, covenant. Covenant का मतलब होता है प्रॉमिस।
तो कोवेनेंट की ट्रिक है, कौवे को कौवा से याद रखिए, कौवा ने एंट से, आंट से, चींटी से, कौवा ने आंट से कोवेनेंट किया कि मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, तुम्हें खाऊंगा नहीं। कौवा चीटा चींटी को देखती खा जाता है, तो कौवा ने आंट से प्रॉमिस किया, कोवेनेंट किया, मैं तुम्हें खाऊंगा नहीं, मैं नहीं खाऊंगा तुम्हें, मैं तुम्हारी जान बख्श रहा हूं। कौवा ने आंट से कोवेनेंट किया, प्रॉमिस किया, प्रॉमिस किया, प्रॉमिस किया। देखिए यहां पर इन दोनों के बीच में कोवेनेंट हो रहा है, प्रॉमिस हो रहा है, हैंडशेक, प्रॉमिस, साथ में बिजनेस करेंगे। एग्जाम्पल है, the agreement was a covenant between the two families to share the land. जो एग्रीमेंट था वो दोनों के बीच में, दोनों फैमिलीज के बीच में कोवेनेंट था, एक प्रॉमिस था। क्या करने के लिए? To share the land, land को शेयर करने के लिए। दूसरा एग्रीमेंट तो बहुत आसान वर्ड है। एग्रीमेंट का मतलब समझौता कि भैया इनके और इनके बीच में एग्रीमेंट हो गया। तो सबसे पहले A G R double E agree लिख दो और उस साथ में एम ई एन टी लिख दो। एग्री प्लस मेंट एग्रीमेंट। अगर आप किसी से एग्री होते हो तभी तो आप उसके साथ एग्रीमेंट करते हो, करते हैं कि नहीं करते? आप कहीं जमीन खरीदने गए, उसने अपना प्लान बताया कि हाँ ऐसे ऐसे हम जमीन बांट रहे हैं, बेच रहे हैं, हाँ पचास हजार रुपया पहले दे दो, फिर उसके बाद आप आराम से रजिस्ट्री कराओ, उसके बाद ये करो, फिर वो करो, फिर आप ये कर कब्जा ले लो। तो आप जब उसके प्रपोजल से एग्री होते हो तभी तो वो एग्रीमेंट कराते हो। तो एग्रीमेंट का मतलब समझौता। देखिए एग्रीमेंट हो रहा है। The agreement outlines our responsibilities, this is example for agreement. Bargain का मतलब होता है सौदा। सबसे पहले बी ए आर बार लिख दो और फिर गेन लिख दो, जी ए I N. दो टुकड़े में स्पेलिंग याद हो गई। आप जब कभी भी जाते हो तो दुकान में आप बार्गेनिंग करते हो ना, कैसे दिए भैया सब्जी? सामने वाले ने कहा टमाटर चालीस रुपये किलो। क्या बात करते हो भैया, पैंतीस लगाए लो, दो ही किलो ले लेंगे हम। उसने कहा ले लीजिए दो ही किलो, फिर पैंतीस लगा रहे हैं। तो आप बार्गेनिंग कर रहे हो। बार्गेन करना यानी कि सौदा करना, वहां पर भी तो एक एग्री कर रहे हो आप, उसको अपनी प्राइस पे उसको एग्री कर रहे हो, तो उनके बीच में भी तो एक एग्रीमेंट होता है। ठीक है पैंतीस रुपया किलो में हमारा आपका एग्रीमेंट हो जाता है। So that is called bargain करना। बार्गेनिंग शब्द आपने सुना है, बहुत ही कॉमन वर्ड है, अलग से ट्रिक नहीं बनाना। He bargained with the salesman, उसने सेल्समैन के साथ बार्गेन किया and got a discount on the new laptop, और नए लैपटॉप पे डिस्काउंट पाया। अगला है कमिटमेंट, प्रतिबद्धता कहते हैं इसको, कमिटमेंट। सबसे पहले कमिट, कमिट की spelling C O double M I T, commit लिख दिया और फिर मेंट लिख दीजिए। Commit plus ment is commitment. Commitment तो बहुत ही बेसिक सा शब्द है कि आप किसी से कमिटमेंट करते हैं मतलब आप उससे उसको वचन देते हैं। अब जैसे ये एंगेजमेंट हो रही है, भैया ने दीदी को अंगूठी पहनाई, तो भैया दीदी से कमिटमेंट ही तो कर रहे हैं कि मैं तुम पर किसी भी प्रकार से आंच नहीं आने दूंगा, मैं तुम्हारी आन मान शान की रक्षा करूंगा, उसके बीच में कभी भी कोई आएगा तो उसका गला काट दूंगा। बाहुबली पार्ट थ्री। तो गाइस यहां पे क्या हुआ, कमिटमेंट हुआ है। कमिटमेंट का मतलब है वचनबद्धता। एक एश्योरेंस दिया था बाहुबली ने देवसेना को, मूवी तो देखी होगी आपने, दिया था ना उसने, दैट वाज कमिटमेंट, है ना। तो वो कमिटमेंट ही तो कहलाता है। The team showed incredible commitment. Incredible का मतलब अविश्वसनीय, अविश्वसनीय, एकदम अद्भुत, बाय प्रैक्टिसिंग एवरी डे। अगला वर्ड है कंकॉर्ड का मतलब सामंजस्य जिसको कहते हैं। सबसे पहले सी ओ एन कन लिख दो और सी ओ आर डी लिख दो, कॉनकॉर्ड यानी कि यूनिटी। सामंजस्य का मतलब है आपस में एकता बनी हो, उसे कंकॉर्ड कहते हैं। आपस में एकता है, आपस में यूनिटी है, सामंजस्य है, प्रेम भाव बना हुआ है, दैट इज कंकॉर्ड। तो आपने इसको कह दिया कि कौन कौन है जो कार्ड खेलेगा हमारे साथ। आप एक चीज देखते होंगे, जो लोग पत्ते खेलते हैं ना, पत्ते पत्ते बांट के कार्ड्स, तो उनमें आपस में बड़ी सामंजस्य होती है। कहते हैं जितने भी बुरे काम होते हैं ना, बुरे काम करने वाले लोग इतने तगड़े वाले मित्र बन जाते हैं कि पूछो मत। दारू पीने वाला आदमी, अननोन बंदा भी बैठा दो, पंद्रह मिनट में एकदम लंगोटिया यार जैसा मित्रता कर लेगा। होता है कि नहीं होता? पत्ते खेल रहा है, अगर दस आदमी पत्ता खेल, चार आदमी पत्ता खेल रहा है, पांचवा वहां पे जाएगा, अननोन है, लेकिन भाई साहब आधे घंटे के अंदर इतना घनिष्ठ मित्र हो जाएगा तो पूछो मत। तो हर बुरे काम में मित्रता बहुत तगड़ी वाली हो जाती है, होती कि नहीं होती? सो गाइस यहां पे कौन है जो कार्ड खेलते खेलते उनके साथ सॉलिड वाला कॉनकॉर्ड कर बैठा, यूनिटी बना बैठी। देखिए कार्ड खेल रहे थे, अब सब मित्र हो गए, सारे लोग मित्र हो गए, बढ़िया वाले मित्र हो गए। The agreement brought concord among the neighbours. Agreement से नेबर्स के बीच में कंकॉर्ड हुआ। कंकॉर्ड मतलब एग्रीमेंट, यूनिटी बढ़ गई, सामंजस्य बढ़ गया। कॉन्ट्रैक्ट शब्द तो बेसिक है, सी ओ एन फिर tract, T R A C T, contract basic word है। कितना इनका इनके बीच, इनका इनसे कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। भैया हमारा कॉन्ट्रैक्ट था कि इधर का माल हम बेचेंगे, उधर का माल वो बेचेंगे, काहे नहीं मानो, काहे नहीं मान रहा है ये? तो कॉन्ट्रैक्ट का मतलब समझौता है ना। कॉन्ट्रैक्टर होता है कॉन्ट्रैक्टर जो कॉन्ट्रैक्ट लेता है कि हाँ इधर की नाली हम बनवा देंगे, इधर का रोड हम बनवा देंगे, चौड़ा रोड बनवा देंगे एकदम चकाचक एकदम से। तो कॉन्ट्रैक्टर है वो, उसको कॉन्ट्रैक्ट मिला है।
कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है उसको डील हुई है उसके साथ। A contract is an agreement between two or more parties. दो या दो से ज्यादा पार्टीज के बीच में हुए एग्रीमेंट को ही कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। अच्छा वर्ड है, बेसिक है। डील शब्द भी बेसिक है, डी ई ए एल कहते हैं ना, it's a deal, it's a deal, deal है, deal, yes it's a deal. अब से ऐसा ही होगा, होता है ना डील, डील है भैया, इधर का गैंग हम संभालेंगे, उधर का गैंग तुम संभालना। हाँ, दारू का बिजनेस ये संभालेंगे, तंबाकू का बिजनेस तुम संभालना। फिल्मों में दिखाते हैं ना इस तरीके से। तो ये क्या है, डील है, डील, आपस में डील हो रही है इनके बीच में। देखिए दीदी कैसे भैया से हाथ मिला के डील कर रही है और कितना बढ़िया लग रहा है। और उस हाथ मिलाने में भी देख रहे हो पोज देखो, मैडम ने यूं करके हाथ, अरे सीधा हाथ रखो यार, it's a professional game, it's not a like कोई दोस्ती वाला नहीं है हो रहा है deal. I made a deal with my friend to trade my book for their toy. So deal का मतलब डील होता है। अगला वर्ड है ट्रीटी। ये शब्द भी आप देख सुने होंगे, न्यूज़पेपर वगैरह में पढ़ते होंगे। तो ट्रीटी होती है, कंट्री कंट्री ट्रीटी करती है ना, T R E A T Y, treaty. इनके इनके बीच में ट्रीटी हुई है कि हाँ अब यहां का पानी वहां जाएगा। इंडिया पाकिस्तान के बीच में ट्रीटी हुई कि यहां की इस नदी का पानी पाकिस्तान जाएगा ही जाएगा, वो एक ट्रीटी है, समझ पा रहे हो। तो ट्रीटी मतलब हो गया संधि, संधि मतलब हो गया agreement, contract, deal, that is treaty. समझ पा रहे हो। तो ट्रीटी ऐसे देश देश के बीच में जो होता है वो ट्रीटी है। Treaty is an agreement between countries. देश देश के बीच में जो हो रहा है संधि, उसको ट्रीटी कहते हैं दोस्तों। क्लियर हुआ। अगला है पैक्ट। पैक्ट मींस भी संधि होता है, पी ए सी टी। एक ने कहा पैक कर लो सामान, अब हम चलेंगे, हमारी उनसे संधि हो गई है, यानी उनसे अब एग्रीमेंट हो गया, मेल मिलाप हो गया, अब झगड़ा नहीं है। पिता ने हीरा ठाकुर को लात मार के निकाल दिया, हीरा ठाकुर को लात मार के निकाल दिया। हीरा ठाकुर बाहर गया, अपना झोपड़ी वोपड़ी लेके रहने लगा। कुछ साल बाद हीरा ठाकुर खूब पैसा कमाया बस वस चला के, और उसके बाद जब पता चला कि वो पिता के नाम पे अस्पताल खोल दिया, तो पिता पहुंचे हीरा ठाकुर के पास, बोले हीरा ठाकुर तुम अपना सामान पैक कर लो और चलो अब घर वापस चलो। तो लोगों ने कहा क्या बात हो गई भैया? बोले अब इन अब हमारी और बेटे के बीच में पैक्ट हो गई, पैक्ट हो गई यानी एग्रीमेंट, अब डील हो गया, ठीक है कोई बात नहीं, लड़का सुधर गया, अब घर पे बुला लो। तो पैक्ट मीन्स होता है डील, पैक कर लो आ जाओ वापस घर। एक लड़की अपने पति से नाराज होकर मायके भाग गई, हम जा रहे हैं मायके, मैं मायके चली जाऊंगी तुम देखते रहियो, चले जा जा, चली गई।
और वो मायके में चली गई, तीन महीना हो गया, ये बुलाने ना आ रहा। फिर उसके बाद उसने फोन किया, अच्छा ठीक है मैं नहीं नाराज होऊँगी, मैंने अपना कपड़ा उपड़ा पैक कर लिया, आ जाइए वापस। और फिर ये वापस चली गई। तो जब पैक कर लिया कपड़ा तो इनके आपस में पैक्ट हो गई, यानी एग्रीमेंट हो गया। Their pact was to meet at the park every Saturday morning. Every Saturday morning उनके बीच का पैक्ट हुआ। नेक्स्ट है डिसएग्रीमेंट, यहां से आपका अपोजिट चालू हो जाता है। डिसएग्रीमेंट, देखो अभी तक एग्रीमेंट शब्द आपने सुना, अब एग्रीमेंट के पहले डिस जोड़ दिया आपने, तो डिसएग्रीमेंट का मतलब जहां पर एग्रीमेंट नहीं है, समझौता नहीं है, यानी वहां पे बहस है, जहां पे आपस में एग्रीमेंट नहीं है, जहां पे उनमें आपस में किसी बात को लेकर एक मत नहीं है, that is disagreement, that is disagreement. जैसे देश में जब किसी ड्राइवर के द्वारा एक्सीडेंट हुआ तो वहां पर एक बयान आ गया कि भैया अगर किसी ड्राइवर ने भी एक्सीडेंट किया तो सात साल की सजा और दस दस लाख रुपया का जुर्माना देना पड़ेगा। उल्टा तो नहीं बोल गया मैं? सात साल की सजा है कि दस साल की सजा? दस साल की सजा, सात लाख रुपया जुर्माना देना पड़ेगा। और इस बात पे पूरा हिंदुस्तान डिसएग्री हो गया, यानी पूरा हिंदुस्तान बहस पे आ गया। और आजकल तो किसी भी सोशल मीडिया को खोलो तो उसमें वीडियो भी ऐसे ही आ रहे हैं कि वो आदमी अपने से ट्रक के नीचे लेट गया, वो अपने से लाके कार ठोक दिया ट्रक पे, मतलब चारों तरफ हर जगह यही है। तो सारे ड्राइवर्स क्या हो गए, सारी गाड़ी के ड्राइवर्स सब डिसएग्रीमेंट शो कर रहे हैं, यानी कि नाराजगी दिखा रहे हैं, कोई खुश नहीं हो रहा। Disagreement means not agreeing with someone else, किसी से एग्री नहीं होना उसे कहते हैं। अगला वर्ड है denial, D E Nial, N I A L, denial. Denial शब्द डिनाई से याद रखिएगा कि भैया उसने डिनाई कर दिया, हमने उससे कहा ये ऐसे होना चाहिए, उसने डिनाई कर दिया। हमने कहा बेटा तुम हमारे साथ गोवा चलोगे, बच्चे ने डिनाई कर दिया, कह रहे नहीं पापा मुझे गोवा नहीं जाना, मुझे अक्षरधाम जाना है, तो डिनाई कर दिया। तो डिनाई का मतलब होता है इनकार कर देना, उसी डिनाई से डिनायल याद रखिए, डिनायल का मतलब भी इनकार या मना होता है दोस्तों। I am in denial about the situation, I refuse to accept the truth. मतलब सिचुएशन के लिए मैं एकदम इनकार कर रहा हूं, मैं बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा, रिफ्यूज करता हूं उस ट्रुथ को एक्सेप्ट करने में। देखिए यहां पर भैया कैसे एकदम मना यूं कर दिया। मिस अंडरस्टैंडिंग, ये शब्द तो आपने सुना होगा। देखिए miss plus understanding, understanding, S T A N D I N G, understanding का मतलब होता है समझ, और मिसअंडरस्टैंडिंग का मतलब होता है गलत समझ। अब गलत अगर कोई चीज को समझ गया तो इसका मतलब उसको हो गई गलत फहमी। गलत फहमी इसी को कहते हैं मिसअंडरस्टैंड। आपको एक चीज पता होना चाहिए कि ये जो मिस शब्द है, miss dis, miss dis in I am im, ये हमेशा जिस भी वर्ड की शुरुआत में दिख जाए, ऐसे ज्यादातर वर्ड्स के साथ होता है कि इनको हटाने के बाद बचे हुए वर्ड का, इनको लगाने के बाद बने हुए वर्ड्स का अपोजिट मीनिंग होता है, यानी कि एंटोनिम होता है। जैसे कि अंडरस्टैंडिंग का अपोजिट मिसअंडरस्टैंडिंग हुआ ना, अपोजिट मीनिंग यहां पे एंटोनिम हुआ ना इसका, तो एंटोनिम होता है अगर आप किसी में भी ये शब्द देखते हैं, ठीक है ना। एक और शब्द होता है अन, बस एक जगह, हाँ ठीक है, क्लियर है, कोई भी शब्द। और ज्यादातर पॉसिबल होते हैं कि इनके लगने पर लगने बनने वाला वर्ड की मीनिंग पॉसिबिलिटी है, I am not saying hundred percent but possibility होती है कि वो नेगेटिव मीनिंग हो जाता है, खास तौर पे मिस वाला और डिस वाला। थोड़ा सा इम, इन और अन वाले में तो बच भी जाएगा, लेकिन मिस और डिस में ज्यादातर वर्ड्स नेगेटिव मीनिंग वाले हो जाते हैं। गॉट इट एवरीबॉडी? हमेशा ध्यान रखें। A small mistake can create a big understand misunderstanding, बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकता है। देखिए दोनों तलाक की नौबत आ गई है, दीदी कह रही हैं हाय मेरी फूटी किस्मत, कहां से इस, इसके चक्कर में पड़ गया। चलो आगे बढ़ो। रिफ्यूजल शब्द, इनकार इसका मतलब होता है। रिफ्यूज अभी पढ़ाया मैंने, तो रिफ्यूज से रिफ्यूजल बन गया, उसने रिफ्यूज कर दिया यानी उसका रिफ्यूजल आया, रिफ्यूजल आया। रिफ्यूजल एक नाउन है और रिफ्यूज एक वर्ब है, ये एक नाउन है, और रिफ्यूज अगर लिखोगे तो ये आपकी वर्ब है। रिफ्यूज वर्ब है जिसकी फॉर्म्स होती है रिफ्यूज, रिफ्यूज्ड, रिफ्यूजिंग, रिफ्यूजेज, ये फॉर्म्स होती है। और रिफ्यूजल जो है वो एक नाउन है। आप एक चीज ध्यान से देखिए, जनरली एएल एंडिंग वर्ड्स हमारा एडजेक्टिव होता है, लेकिन यहां पर एएल एंडिंग वर्ड्स हमारा नाउन है। तो एक ये पॉइंट भी थोड़ा ध्यान रखें कि केवल वो केवल उन सफिक्सेस के दम पे पार्ट्स ऑफ स्पीच आइडेंटिफाई करने के पीछे मत भागें, हमें वर्ड गेम भी सीखना पड़ेगा। नाउ मूविंग फर्दर, हमने आपको टोटल 14 वर्ड्स पढ़ाए, ये रहे आपके पूरे 14 वर्ड्स। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये 14 वर्ड्स आपके सामने है और हर एक वर्ड में मैंने कुछ कुछ गैप मार दिया, किसी में दो ब्लैंक तो किसी में एक ब्लैंक। आपको क्या करना है, इन ब्लैंक्स को फिल करना है। You guys have to fill these blanks और फिर कमेंट बॉक्स में लिखना, ठीक है। सारे वर्ड्स पूरे पूरे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और चेक करिएगा कि आपके कितने सही और कितने गलत हुए। जरूर करिएगा, एक बार और टाइप कर लेंगे, बेहतर ही होगा। दो मिनट में ये चौदह वर्ड्स आराम से पूरे हो जाएंगे, दो मिनट लगेगा सेशन एंड होने के बाद। आइए इडियम्स एंड फ्रेजेस शुरू करते हैं, वो भी इमेज और ट्रिक के साथ।
पहली इडियम है स्टोन्स थ्रो। अगर मैं हाथ में स्टोन लूं, पत्थर, और मैं उसको ऐसे करके थ्रो करूं तो मैं कितनी दूर तक फेंक सकता हूं? 50 मीटर? ज्यादा बोल गया क्या मैं? 20 मीटर, 30, 40, 50, कोई बहुत बाहुबली हुआ, लंबा चौड़ा 7 फीट का जवान, तो चलो 100 मीटर फेंक लेगा। अब ऐसा तो नहीं कि 5 किलोमीटर कोई फेंक लेगा, नहीं ना। तो जो 100 मीटर है वहां तक भी आदमी पैदल जा सकता है, इसका मतलब वो बहुत दूर नहीं होता है, 100 मीटर भी, 150 मीटर भी। तो स्टोन्स थ्रो का मतलब होता है बहुत दूर नहीं होना, यानी कि नॉट वेरी फार। अब नॉट वेरी फार का मतलब हो गया, हो सकता है क्लोज हो, तो इसका मतलब होता है very near. Not very far, दूर नहीं है, तो का मतलब क्या हो गया, पास में है ना। तो स्टोन्स थ्रो का मतलब होता है वेरी नियर, बहुत ही नजदीक। स्टोन्स थ्रो दैट इज बहुत ही नजदीक। The grocery store is a stone's throw from my house. जो ग्रोसरी स्टोर है वो मेरे घर से स्टोन्स थ्रो पे है। स्टोन्स थ्रो का मतलब क्या हुआ, पास में है, करीब में है, दो चार दुकान छोड़ गए है, राइट। अगला है under the thumb of. Thumb means होता है अंगूठा। अब किसी ने कहा तुम उसके अंगूठे के अंडर हो, under the thumb of, thumb के अंडर होना, थंब के अंडर होना, इसका क्या मतलब हो गया, किसी के वश में होना, कि भैया वो तुमको अंगूठे के नीचे दबाए पड़ा है, अर्थात आप उसके वश में हो, तभी तो आप under the thumb of someone हो। अंडर द थंब ऑफ, किसी के थंब के अंडर में होना, थंब के अंडर होना मतलब तुम उसकी अंगूठे के नीचे दबे जा रहे हो। अंडर द थंब, थंब बहुत बड़ा है, उसके नीचे ऊ, दबा जा रहा है, इसका मतलब उसके वश में है। That is under the thumb of, उसके वश में, under the thumb of his parents he could not make his own decision. अपने पेरेंट्स के वश में वो अपना कोई डिसीजन नहीं बना सकता है। समझ में आ रहा है, चीजें याद हो रही है, आसान लग रहा है vocab लर्निंग, आसान हो रहा है, चीजें इजी लग रहा है। तो चलो आज मिलके 200 करते हैं, आज मिलके 200 यहां पे लाइव व्यूअर्स करते हैं और सेशन एंड होते होते 200 थम्स अप भी करते हैं, 200 थम्स अप और 200 लाइव व्यूअर्स हो सकता है। चलो करते हैं मिलके, मात्र 30-35 कम है बस, ज्यादा नहीं। अगला है बच्चे up and doing. Up and doing, up and doing, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है एक्टिव है, कार्य में सक्रिय है। देखो अगर डाउन है तो इसका मतलब सो रहा है, लेटा है, थका है, लेजी है, डम्ब है, कुछ ऐसी मीनिंग होता है। लेकिन बंदा अप है तो अप का मतलब है खड़ा है, एंड डूइंग Doing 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 doing. तो इसका मतलब बंदा जो है एक्टिव है अपने कार्य में, तभी तो उसको बोलेंगे अप एंड डूइंग, यानी काम में सक्रिय रूप से लगना, काम करना। Being up and doing helps in completing task efficiently. Example. अगला इडियम है वर्ड ऑफ माउथ। माउथ से निकला हुआ वर्ड। अब वर्ड अगर मुंह से निकला है तो जाहिर सी बात है वो जुबान का पक्का होगा दोस्तों। Through the verbal sharing of information, word of mouth कहलाता है। Friends sharing their favourite movies is word of mouth, यानी जुबानी उन्होंने उनको कहना, जुबानी, वर्ड ऑफ माउथ, ऐसे वर्ड जो माउथ से निकले, लिखे नहीं आप, आपने उसको लिखा नहीं, वो केवल माउथ से निकला है, बस केवल माउथ से निकला हुआ वर्ड है जो किसी बुक में नहीं लिखा, केवल मुजवानी है, जुबानी है दोस्तों, उसे हम कहते हैं word of mouth. Word of mouth कहलाता है वो, वर्ड ऑफ माउथ कहलाता है। बात समझ पा रहे हैं? तो वर्ड ऑफ माउथ का मतलब हो जाता है जुबानी। अब जैसे यहां पे देखिए दीदी भैया कैसे बतिया रहे हैं, कोई कॉपी पेन नहीं, कोई लैपटॉप नहीं, सीधा वर्ड ऑफ माउथ ट्रांसफर हो रहा है, वर्ड ऑफ माउथ ट्रांसफर होना। योमैंस सर्विस एक्सीलेंट सर्विस को कहते हैं, बहुत बढ़िया वाली एक्सीलेंट वर्क को कहते हैं, <clears throat> बहुत ही उत्तम कार्य, अति उत्तम कार्य को कहते हैं योमैंस सर्विस। योमैन नाम का एक मैन था, योमैन नाम का एक मैन था जो किसी किसी रेस्टोरेंट में वेटर का काम करता था और उसके द्वारा जो सर्विस होती थी हर आदमी, हर कस्टमर खुश हो जाता था, कहता था मुझे योमैन को बोलो वो मेरा डिश लेकर आए। तो योमैन की सर्विस जो थी वो बहुत ही एक्सीलेंट थी, बहुत ही बढ़िया थी। तो एक्सीलेंट सर्विस यानी एक्सीलेंट कार्य, अति उत्तम कार्य को योमैन सर्विस कहते हैं। जैसे the neighbour offered a yeoman's service by helping fix the fence, यानी हेल्प करते हुए फेंस को, चहार दीवारी को फिक्स करने में जो कि गिर गई थी, उसने बहुत ही बढ़िया अति उत्तम कार्य किया। आपको मैंने पांच इडियम्स एंड फ्रेजेस पढ़ाए। आंसर इधर साइड जंबल में है दोस्तों, जंबल्ड है। मैं चाहूंगा आप इसको मैच करें फटाफट प्यारे बच्चों, मैच करें जल्दी से, एवरीबॉडी प्लीज मैच करें जल्दी से। दस सेकंड बचे हुए हैं मात्र। चलिए एक बार सही ऑर्डर में पढ़ लीजिए सभी बच्चे, एक बार सही ऑर्डर में रिवाइज कर लीजिए, एक बार करेक्ट ऑर्डर में रिवाइज कर लीजिए, करेक्ट ऑर्डर में रिवाइज कर लीजिए। लवली गाइस, लवली। तो this was all about idioms and phrases. Now error detection of previous year, कुछ प्रश्न कर लेते हैं प्रीवियस ईयर के एरर डिटेक्शन। चलिए यहां से शुरू हो जाता है आपका पोल गेम। पहला प्रश्न आपके सामने, सबसे पहला प्रश्न कहता है कि Winnie bought two new dresses but either is suitable for the festival. Come on everybody, comment box में ए बी सी डी जो भी ठीक लगे कमेंट बॉक्स में जल्दी से। लीडर बोर्ड पे ऊपर आने के लिए सही आंसर स्पीड से देना पड़ता है। करेक्ट आंसर है option number D, neither means none of the two and either means one of the two. However, in the given sentence, but is used, which brings a negative sense in the sentence. And for it, we will use neither. इसलिए आप either को हटा के neither लिख दीजिए। समझ में आया कुछ? नहीं, समझाता हूं। लिखा है Winnie bought two new dresses, Winnie ने दो नए ड्रेस खरीदे, ठीक है ना। विनी ने नो दो नए ड्रेस खरीदे, फिर यहां पे बट लिखा हुआ है। आपको पता है कि बट एक कॉन्ट्रास्ट शो करता है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है विरोध, एक प्रकार से कह लीजिए विरोध शो करता है, इसका मतलब होता है लेकिन। विनी ने दो कपड़े खरीदे लेकिन कोई भी फेस्टिवल के लिए नहीं है। आदमी ऐसे ही तो बोलता है, विनी ने दो कपड़े खरीदे लेकिन कोई भी फेस्टिवल के लिए नहीं है। But neither is suitable for the festival. यह है आपके ऑप्शन नंबर डी में, जिसको वोट किया है 96% बच्चों ने। Wow, lovely guys. Here we have question number 2 with wonderful poll. बढ़िया। How many money did Sudhir win in the lottery? कितना पैसा सुधीर ने लॉटरी में जीता? कितना पैसा सुधीर ने लॉटरी में जीता? मैं आपको बताना चाहूंगा मेरे बच्चे, अब सुधीर लिखा है इसका मतलब बंदा इंडियन है, लॉटरी खेल रहा है तो भारत में ही होगा, तो जाहिर सी बात है भारत में चलता है रुपए, रुपी, और वहां पे लिखा हुआ है मनी। ये जो मनी, देखो दोनों ही नाउन है, लेकिन मनी जो है ये आपका अनकाउंटेबल नाउन है और जो रुपी है ये काउंटेबल नाउन है। तो बेटा तुमने यहां पे नाउन में मनी लिखा है विच इज अनकाउंटेबल, और अनकाउंटेबल के साथ मेनी नहीं बल्कि मच लगाते हैं, अर्थात how much money did Sudhir win in the lottery, ये होना चाहिए। या तो रुपी होता है यहां पे तो how many rupees, how many rupees कुछ ऐसे लिखते। दोनों ही कंडीशन में आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी को जाएगा। मतलब या तो आप लिखो यहां पे how much money, H O W, how much money, या तो ये लिखो आप, या लिखो आप how many rupees, How many M A N Y, how many rupees, समझ में आ? तो ये दो कंडीशन में लिखना है, दो तरीके से हो सकता है, दोनों ही कंडीशन में आंसर ऑप्शन सी के पास जाएगा। आंसर ऑप्शन सी के पास गया तो आंसर सी को टिक करेंगे। एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, सही तो दो तरीके से होगा ही होगा, लेकिन मेरे भाइयों, लेकिन हम यहां पर केवल व केवल मेनी हटा के मच लगाएंगे बस। सही तो मैंने आपको बता दिया कि ये दो तरीके से सही है, लेकिन हम मेनी हटा के मच लगाएंगे। क्यों? यहां पे एक्सप्लेनेशन में भी यही लिखा है, क्योंकि एक रूल है कि जब कभी भी नाउन एंड प्रोनाउन के बीच में नंबर का या किसी भी तरीके के जेंडर का फेरबदल होता है तो प्रोनाउन बदला जाएगा, ये बदला जाएगा। ठीक उसी प्रकार से जब नाउन और एडजेक्टिव के बीच में किसी भी प्रकार से इनके टाइप्स में फेरबदल होता है, जैसे ये काउंटेबल है और वो आपका क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव लगा हो, या अनकाउंटेबल है और वो वो न्यूमरल एडजेक्टिव है, तो उस केस में आपका एडजेक्टिव बदला जाएगा, ये बदला जाएगा। सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में कभी नंबर का फेरबदल होता है तो हमेशा वर्ब बदली जाएगी। तो इस प्रकार से कुछ चीजें हैं जिसमें फिक्स है कि बदलना इसको है, ये नहीं कि आप इसको बदल दो। अब जैसे कहीं पर लिखा हुआ है रोहन और उसके लिए लिख दिया जाए दे, तो क्या आप रोहन बदल दोगे? क्या आप दे बदल के ही करोगे ना कि नहीं रोहन है अकेला है तो ही करो। तो वैसे ही नाउन के केस में नाउन के नाउन को सही मान के एडजेक्टिव बदला जाएगा। क्यों? आप डेफिनेशन भी तो यही देते हो, an adjective is a word which qualifies a noun, अर्थात नाउन तो लगा है, तुम एडजेक्टिव सही लेकर आना। अब एडजेक्टिव गलत आ गया तो एडजेक्टिव बदलो। सो हमेशा ध्यान रखिए मेरे भाइयों कि यहां पे आपका एडजेक्टिव गलत होगा, नाउन यहां पे सही माना जाएगा। बाकी मैंने आपको समझा दोनों दिया है कि आखिर मनी और रुपीज में क्या अंतर है। मनी दुनिया भर के हर पैसे को मनी ही कहते हैं, लेकिन रुपीज इंडियन करेंसी है, डॉलर दूसरी करेंसी है, रियाल तीसरी करेंसी है, सब अलग अलग जगह की अलग अलग करेंसी है। उन करेंसीज में हर करेंसी को मनी कहते हैं, लेकिन सब करेंसी का एक अलग नाम है तो वो अलग नाम अलग नाम हो गया, दैट इज काउंटेबल। सो मेरे भाइयों यहां तक हो गया। आ जाइए अगला सवाल। Whom did you give the packet packets to?
सिंपल सा फंडा है। देखो, यू ने दिया दी पैकेट्स को किसको? टू समबडी, किसी को तो दिया। You give the packets to somebody, वो समबडी में आप उसको लिखने वाले हो टू के बाद, अर्थात टू एक प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद आप लिखने वाले हो वो उस बंदे को जो कि इसके बाद ऑब्जेक्ट है। तो हमें सवाल पूछना है तो ऑब्जेक्टिव डब्ल्यू एच वर्ड लगाना था और ऑब्जेक्टिव डब्ल्यू एच वर्ड पहले से लगाया। भाई आप यहां तक छिपा के बढ़ो, you give the packets to whom, तुमने ये पैकेट्स किसको दिया? टू होम, किसको, यानी वो ऑब्जेक्ट चाहिए ना, तो वो अब सवाल पूछ रहे हो तो होम को शुरू में लिखना पड़ेगा, फिर तुमको हेल्पिंग वर्ब लिखनी पड़ेगी, फिर आगे वाला लाइन लिख लो। टू तो लिखना ही पड़ेगा क्योंकि बेटा इधर को टू होम है। सो ये सेंटेंस हमारा कोई एरर नहीं है, ये स्टेटमेंट एरर फ्री था। सो हम इसके ऑप्शन नंबर बी में जाएंगे। नो एरर में थोड़ा बहुत कम हो जाता है आपका। आइए पैरा जंबल करते हैं भाइयों, प्रीवियस ईयर का बहुत ही खूबसूरत सा पैरा जंबल। मैं टाइम आपको जरूरत से ज्यादा दूंगा, 60 सेकंड लग जाओ सारे बच्चे। बहुत ही बेसिक सा है, बहुत बेसिक है, बहुत ही बेसिक है। लवली टाइम सब प्यारे बच्चों, देखिए ध्यान से सुनिएगा। आंसर ऑप्शन नंबर बी है आपका। कैसे बी है? सबसे पहला पार्ट यहां पर है आपका बी वाला पार्ट। ये कैसे है समझिए। कहता है a bull was bitten by a mouse, यानी एक बुल जो है वो एक माउस के द्वारा काटा गया, and pained by the wound, और जो घाव हुआ उससे उसको दर्द हुआ। ट्राइड टू कैप्चर हिम, कोशिश किया उसको पकड़ने का। पहला पार्ट हो गया। फिर उसके बाद द माउस, अब जब यहां पे उसको पकड़ने का कोशिश किया तो माउस हालांकि अपने कहां पे? होल में सेफ्टी के साथ घुस गया, यानी सेफ्टी से वो अपने होल में घुस गया, चूहा घुस गया भाई, इसने उसको काटा, ये फिर उसमें घुस गया। जब ये उसमें घुस गया तो the bull dug into the walls with his horns until wearied he crossed down and slipped by the hole. और जब वो उसमें घुस गया तो ये उसी के पास जाके यूं करके चुप्पे से सो गया। The mouse peeping out crept up, crept up his flank and again biting him retreated to his holes. तो कुल मिला के एक प्यारी सी कहानी है कि एक बुल को इसने काटा, फिर उसने उसको पकड़ने की कोशिश करी तो वो भाग गया। यानी बी के बाद ए का एक पेयर बनाना है भाई। उसको ट्राइड टू कैप्चर हिम, उसको पकड़ने का कोशिश किया और ये बचकर सुरक्षित अपने होल में घुस गया। तो इतना तो कंफर्म हो गया ना कि बी के जस्ट बाद ए को ही लगाना है। एक पेयर बनाओ और सीधा अपने ऑप्शंस चेक कर लो। हमने एक पेयर बनाया, अब हम अपने ऑप्शन चेक कर रहे हैं कि हमें बी ए चाहिए जो कि इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, केवल एक जगह है बी ए और वो है ऑप्शन बी में। That's the answer, that's the answer. So हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर, एक बार चेक कर लेते हैं, 82% बच्चों के सही जवाब थे इस पे। सरप्राइज ज्ञान में आज का बहुत ही यूनिक सरप्राइज है। क्या है आज? Once again root word vocabulary for all of you guys, and the root word which I have taken today that is mini. हम आज मिनी पर बात करने वाले हैं। मिनी जिसका मतलब होता है स्मॉल, छोटा छोटा या लेस होना, थोड़ा होना, कोई चीज स्मॉल होना या लेस होना, उसे हम मिनी कहते हैं। अगर किसी भी शब्द में मिनी आ जाए तो चांसेस होते हैं उस वर्ड की मीनिंग छोटी सी होगी या स्मॉल होगी दोस्तों। मतलब कोई भी चीज छोटा होगा या स्मॉल होगा, कुछ ऐसा करके होगा। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, दिमाग में लॉक करते चलिएगा। रूट वर्ड से बहुत जल्दी से, बहुत तेजी से vocabulary बिल्ड होती है और आजकल मैं रोज ही करा रहा हूं सरप्राइज ज्ञान में। सबसे पहला है डिमिनिश। आप देखें तो इसमें भी मिनी है, मिनी आ गया तो इसका मतलब कुछ है, इसका मतलब घटना, टू मेक समथिंग स्मॉल और रिड्यूस समथिंग, कोई चीज को घटाना, मेक समथिंग स्मॉल और रिड्यूस समथिंग यानी किसी चीज को घटाना या तो कम करना को हम डिमिनिश कहते हैं। डिमिनिश करना, डिमिनिश यानी कि कम करना, छोटा करना, घटाना, डिमिनिश करना। Got it? सेकंड है डिमिन्यूएशन। डिमिन्यूशन, डिमिन्यूशन का मतलब है लेसनिंग, डिक्रीजिंग और रिडक्शन ऑफ समथिंग, यानी किसी चीज का घटोत्तरी करना, क्योंकि ये नाउन है और ऊपर डिमिनिश आपकी वर्ब है, ये वर्ब है और ये आपका नाउन है।
है, चल जा भैया, चलेगा नहीं, ये नाउन है क्योंकि लास्ट में टी आई ओ एन आया, T I O N generally noun में ही होता है। तो बच्चे डिमिन्यूशन मींस होता है किसी चीज की घटोत्तरी, और ऊपर डिमिनिश का मतलब होता है घटाना एज अ वर्ब। फिर है मिनी ब्रेक। बच्चे ध्यान दो, यहां पर लिखा हुआ है मिनी, मिनी का मतलब होता है छोटा, ब्रेक मतलब होता है ब्रेक, यानी किसी चीज में आप छोटा सा ब्रेक लें, थोड़ा ब्रेक लें, चार महीने का ब्रेक ना ले लें, मिनी ब्रेक लें, छोटा ब्रेक लें। Short holiday that usually last for two और थ्री डेज, दो से तीन दिन का ब्रेक लें, मिनी ब्रेक लें, शॉर्ट ब्रेक लें। अगर आपने दो से तीन मिनट या दस बीस मिनट का ब्रेक लिया है तो उसको शॉर्ट ब्रेक बोलते हैं, और अगर आपने दो तीन दिन का ब्रेक लिया है तो उसको मिनी ब्रेक बोलते हैं, और अगर आप महीनों की छुट्टी में चले गए तो लॉन्ग ब्रेक बोलते हैं। तो गाइज मिनी ब्रेक में मिनी का मतलब हो गया छोटा, ब्रेक मतलब हो गया छुट्टी, मिनी ब्रेक छोटी छुट्टी, थोड़े समय की छुट्टी, दो तीन दिन। मिनी मॉल का मतलब छोटे मॉल, ऐसे मॉल जहां पे लिमिटेड दुकानें हैं, चार छह दुकान हो बस, उसको मिनी मॉल कहते हैं। मिनी मॉल यानी छोटी सी दुकान, मिनी मॉल एक shopping mall that has a small number of shops, जहां पे छोटे मोटे थोड़ी बहुत दुकानें हो, उसको मिनी मॉल कहते हैं दोस्तों। फिर आगे है आपका माइन्यूस्क्यूल, मींस होता है वेरी स्मॉल, बहुत छोटा होना। माइन्यूस्क्यूल, इसको माइन्यूस्क्यूल पढ़ते हैं, यानी कि बहुत ही छोटा होना। जैसे आपने कहा वो कण देखो कितना छोटा है, माइन्यूस्क्यूल है, बहुत ही छोटा है, दैट इज माइन्यूस्क्यूल, बहुत ही छोटा। इसमें भी आ गया ना मिन, मिनी, मिनू, सब चलेगा दोस्तों। अगला वर्ड लीजिए, मिनी स्कर्ट। लड़कियों के कपड़े एक होता है मिनी स्कर्ट, यहां तक कि घुटने के आसपास तक के कपड़े एक होते हैं, मिनी स्कर्ट कहलाता है। एक स्कर्ट होता है और वो छोटा हो तो mini skirt, long skirt, short skirt, जो शॉर्ट स्कर्ट होता है उसको मिनी स्कर्ट कहते हैं। समझ पा रहे हो? मिनी स्कर्ट जो यहां तक घुटने तक होता है, दैट इज मिनी स्कर्ट। तो स्कर्ट हो गया स्कर्ट और मिनी हो गया छोटा। एक लंबा तक यहां तक होता है उसको कहते हैं लॉन्ग स्कर्ट। फिर है मिनिएचर मीन्स होता है thing that is of a smaller size, कोई एक चीज जो स्मॉलर साइज की है, क्योंकि मिनी है तो मिनिएचर का मतलब एक चीज जो छोटे साइज की हो, दैट इज मिनिएचर। फिर है आपका माइनॉरिटी, मेजॉरिटी माइनॉरिटी, कहते हैं ना ये मेजॉरिटी में है ये माइनॉरिटी में है, तो माइनॉरिटी मतलब कम संख्या में होना, दैट इज माइनॉरिटी। माइनॉरिटी में भी मिन आया, a smaller number of people less than a half of the whole group, पूरे ग्रुप से आधा से कम जब हो तो उसको माइनॉरिटी कहते हैं। किसी जगह पर सौ लोग हैं तो उसमें से चालीस अगर कोई है तो वो माइनॉरिटी में है, जो साठ हो गया वो मेजॉरिटी में है। फिर अगला है मिनिएचराइज, ये वर्ब है इस मिनिएचर का, टू मेक स्मॉलर, किसी चीज को छोटा करना। जब कभी भी राइज ऐसे लिख के लास्ट में आ जाए समझ जाओ वो वर्ब हो जाता है।
फिर है मिनी बीस्ट। मिनी बीस्ट होता है एक harmful small beast such as an insect. छोटे मोटे इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़ों को मिनी बीस्ट कहते हैं। मिनी बीस्ट मीन्स होते हैं छोटे मोटे इंसेक्ट्स। मिनी बस छोटी बस, आप देखते होंगे बहुत जगहों पे स्कूल्स वगैरह में जहां पे स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ कम होती है तो वो मिनी बस चलाते हैं, या कोई एरिया जहां से बच्चे कम एडमिशन लिए हैं तो वहां भेज देते हैं, हाँ दस पंद्रह बच्चे के लिए ये सही है बस, that is called mini bus, छोटी बस जिसमें दस पंद्रह पैसेंजर्स ही आ सकते हैं। मिनी कैब छोटी कैब, मिनी कैब उसको कहते हैं एक taxi that does not pick the passenger on the street, जो स्ट्रीट स्ट्रीट से उठाती वो नहीं, but has to be booked on the phone, phone से आप बुक करते हो और कैब आपके घर पे आती है, उसको कहते हैं मिनी कैब। अरे जो आप ओला उबर करते हो ना, जो आपको पिक करने के लिए आती है उसको मिनी कैब कहते हैं। समझ में आया मिनी कैब कौन सी है? छोटी कैब। फिर लिखा हुआ है मिनी कैलकुलेटर, छोटा कैलकुलेटर, एक स्मॉल कैलकुलेटर आजकल बहुत चल रहा है मोबाइल में, देखो मिनी कैलकुलेटर लोग के घूम रहे हैं। मिनी कैम, छोटा कैमरा, लोग पेन में छोटा कैमरा लगा दिए, बटन में कैमरा है, शीशा में कैमरा होटल्स में लगा देते, ये सब मिनी कैम होता है। मिनी कैम का मतलब छोटा camera, that is called mini cam. फिर है मिनी ड्रेस, एक छोटी सी ड्रेस को मिनी ड्रेस कहते हैं। मिनी छोटी ड्रेस, ड्रेस मिनी ड्रेस छोटी ड्रेस हो गया। माइनर मतलब हो गया ऑफ लेस इंपॉर्टेंस, जो कम इंपॉर्टेंस का होता है उसको माइनर कहते हैं, कम इंपॉर्टेंस का जो, that is called minor. So ये रहे आपके 16 रूट वर्ड vocabulary, जिसमें आज का रूट था मिनी, मिनी एंड मिनी। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप सभी के पास इसका स्क्रीनशॉट होना चाहिए सो that आप सारे बच्चे रिवाइज भी कर सकें अच्छे से। मजा आ रहा है सारे बच्चों को? तो जितने बच्चे हैं क्या उतने थम्स अप हो गए? क्या 200 का टारगेट पूरा हो गया? हाँ या ना? <laughs> हमें जरूर बताइएगा क्या 200 का टारगेट पूरा हो गया, कमेंट में बताइए। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे, अब करते हैं कॉम्प्रिहेंशन स्किल को इंप्रूव। आज हमने एक आर्टिकल लिया है जो करंट में चल रहे बवाल पे है, आज के the Hindu में यही आर्टिकल पूछा गया था। तो आइए इसको समझ लेते हैं दोस्तों, क्या है। The provision in the Bharatiya Nyaya Sanhita यानी कि बीएनएस, बीएनएस वहां पे फुल फॉर्म में दिया हुआ है और बीएनएस यहां पे शॉर्ट फॉर्म में दिया हुआ है। तो हमेशा शॉर्ट फॉर्म वाला फुल फॉर्म वाले के बाद ही आएगा दोस्तों, शॉर्ट फॉर्म वाला हमेशा फुल फॉर्म वाले के बाद ही आएगा। तो फुल फॉर्म इसीलिए ऊपर हो गया और शॉर्ट फॉर्म उसके बाद लगाया गया। तो the provision in the Bharatiya, in the Bharatiya Nyaya Sanhita, न्याय, भारतीय न्याय संहिता में जो प्रोविजन है that treats, जो ट्रीट करता है, यहां पे जो दैट है ये एक रिलेटिव प्रोनाउन है।
जिसके बाद अगर आपने वर्ब लिखा तो इसका सब्जेक्ट खोजना पड़ता है, खोजने की जरूरत नहीं है। उस दैट से पहले जो लिखा होता है उसी को सब्जेक्ट मानते हैं। दैट से पहले लिखा हुआ है बीएनएस विच इज सिंगुलर, इसलिए सिंगुलर वर्ब यहां पे ट्रीट्स लगा दिए। ये ट्रीट्स मेन वर्ब की एस फॉर्म है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। तो आपका लिखा BNS that treats hit and run accident cases, जो hit and run accident cases को ट्रीट करता है एज एन एग्रावेटेड फॉर्म, एक भड़काऊ फॉर्म के रूप में। ये एक जनरल सी बात हो गई, ये एक जनरल सी बात हो गई। This is a general statement my dear students, और जनरल स्टेटमेंट को प्रेजेंट इंडेफिनिट ही बनाते हैं, क्योंकि ये एक भारतीय न्याय संहिता, एक कानून, ऐसा कानून है जो कि हमेशा ही है, आज है, कल था, कल होगा। तो मैंने बोला है कि अगर कोई भी ऐसा एक्शन जो प्रेजेंट में, पास्ट में, फ्यूचर में, तीनों टाइम में पाया जाए, प्रेजेंट में, पास्ट में और फ्यूचर में, तीनों टाइम पे पाया जाए, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है। तो ये जितने भी संविधान या आ, कानून है, ये सब कुछ हमेशा ही रहे हैं। आज भी हिट एंड रन केस, कल भी हिट एंड रन केस था, आने वाले टाइम में भी हिट एंड रन केस का मतलब है हिट करे गाड़ी वाला और भाग जाए, हिट करके भाग जाए तो एक अलग ही उस पर कानून लग चलेगा, अलग अलग धारा चलाएंगे उस पर उसको सजा देने के लिए। तो hit and run accident cases as an aggravated form of the offence, एक एग्रावेटेड फॉर्म ऑफ ऑफेंस, एक अपराध माना जाता है, ऑफ कॉजिंग डेथ, डेथ के रूप में लेते हुए, बाय रैशनेस और negligence will be the first in the new it to be implemented code to be scrutinized for its severity. क्या बात है भाई साहब कि अगर कोई भी हिट एंड रन केस हुआ तो इसको एक aggravated form of the offence के रूप में, अपराध का एग्रावेटेड फॉर्म के रूप में लिया जाएगा, जिसमें कॉजिंग डेथ, मरने का कारण दिया जाएगा, बाय रैशनेस, रैशनेस के द्वारा या नेग्लिजेंस के द्वारा, कि आप लापरवाही से या बहुत ही गंदे तरीके से गाड़ी चला रहे थे जिसकी वजह से यहां पे इसकी मौत हो गई या हो सकती थी, और आप अगर हिट करके रन कर गए तो बेटा तुम पे यह धारा लगेगी। और ये चीज विल बी द फर्स्ट, पहली बार होगा इन द न्यू, नए में ये पहली बार होगा, मतलब ऐसा था नहीं लेकिन अब ये पहली बार होगा। इट टू बी इंप्लीमेंटेड, जो अभी इंप्लीमेंट किया जाना है, कोर्ट टू बी स्क्रूटनाइज्ड, जिसकी प्रॉपर जांच करके फॉर इट्स सीवियरिटी की इसकी कितनी गंभीरता है उसको देखते हुए इसको अभी इंप्लीमेंट किया जाना। इसी पे तो पूरा बवाल है, पूरा हिंदुस्तान बंद है यार। अब तो शायद चालू हो गया कि नहीं, नहीं तो कोई भी गाड़ी नहीं है रोड पे, एक भी ट्रक नहीं, कोई ट्रक नहीं चला रहा, कोई ऑटो नहीं चल रही, कोई भी टैक्सी नहीं चल रही, मतलब ये सवारी वाली सारी गाड़ियां बंद।
माल ढोने वाले सारे ट्रक व्रक बंद, सब कुछ बंद, ये हाल है, सोच के देखिए। इसीलिए तो सारे लोग ये कर रहे हैं कि ये नया कुछ आ रहा है जिसको स्क्रूटनाइज करके इसकी सीवियरिटी को समझ के ये इंप्लीमेंट किया जाना अभी एट टू बी इंप्लीमेंटेड, यानी इंप्लीमेंट किया जाना अभी बाकी है, हुआ नहीं है। आज से खुल गई, अच्छा आज से खुल गई, कुछ बच्चा कह रहा है। फिर इसके बाद आता है विद ट्रक ड्राइवर्स, जो ट्रक ड्राइवर्स हैं वरीड, चिंतित हैं अबाउट द इंप्लीकेशंस, इसके इंप्लीकेशंस में of section 106 of the BNS, BNS यानी भारतीय न्याय संहिता। अब्सटेनिंग, जो बच रहे हैं फ्रॉम वर्क, काम से। एब्सटेनिंग मींस होता है वैसे तो परहेज करना, परहेज करना मतलब दूर होना उससे, फ्रॉम वर्क से मतलब पूरा देश बंद कर दिया, बताओ कोई गाड़ी ना चला रहा। The government has promised, government ने वादा किया है to bring it into play only after consultation, consultation के पश्चात ही इस चीज को प्ले में लाया जाएगा, मतलब इस चीज को लागू किया जाएगा with the All India Motor Transport Congress के साथ। इनसे डिस्कशन होगा और डिस्कशन के बाद कंसल्टेशन होगा, कंसल्टेशन डिस्कशन करके ही इसको लाया जाएगा, ऐसा गवर्नमेंट कहती है। However with the transporters body taking the stand that the strike was primarily resorted to by the drivers who feared additional criminal liability, the issue will require tactful handling. Handling. So guys, इस तरीके से आप आर्टिकल को रीड करके उसको समझने की स्किल डेवलप करना है आपको डेली बेसिस पे। अभी शुरुआत है तो मैं छोटा-छोटा पॉइंट आपको बता रहा हूं, छोटे-छोटे पॉइंट्स। मैं बीच-बीच में कुछ दूसरे न्यूज़पेपर से भी आर्टिकल्स ले लिया करूंगा ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग हम और भी बेसिक लेवल से शुरुआत कर सकें। ठीक है दोस्तों, सो उम्मीद करता हूं यहां तक चीजें आपको अच्छे से समझ में आ गई। अच्छी लगा सेशन, बढ़िया लगा तो डेली शाम को 5 बजे आप मेरे साथ लाइव जुड़िए। हफ्ते के 6 दिन, संडे को छोड़ के 6 दिन मैं यहां पे आपको मिलूंगा दोस्तों। 6 डेज क्लास का पार्ट बनिए, अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कीजिए। सब कुछ यहां पे पढ़ाया जाता है। ये टेलीग्राम है, ये वाली पीडीएफ मैं इस टेलीग्राम पे डाल दूंगा, आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, स्कैन करके। आज के सेशन में मैंने आपको सिनोनिम पढ़ाए, आपको एंटोनिम पढ़ाया, one word substitution, idioms and phrases, root word vocabulary, spelling ज्ञान, इसके अलावा error detection, parajumble, article discussion हो गया। तो इतनी सारी चीजें सिंगल सेशन में आपके लिए किया गया है। मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको मेरा ये वाला शो।
चीजें अच्छी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। एक बार फाइनलिस्ट का नाम देख लेते हैं लीडर बोर्ड पे। आयुष रॉय युवा पहला है, फिर हलचल है, अनुष्का चौहान है, प्रतिमा है, मुस्कान है, मुन्ना है, रोहित है, कुणाल है, फोकस, मौसम और भी बहुत से बच्चे हैं। टॉप टेन का नाम मैंने ले लिया मेरे बच्चे। तो सेशन को अभी यहीं पर एंड करने की बारी है। चीजें अच्छी लगी तो थम्स अप दे के जाइएगा, अपने साथियों के पास वीडियो का लिंक भेजिए। कल तक ये सेशन कम से कम तीन हजार बच्चा देख चुका हो, मुझे दिल से खुशी होगी कि हाँ आप सभी ने सपोर्ट किया, ठीक है। और ज्यादा नहीं, तीन सौ थम्स अप मिल जाएंगे इसको तो भी खुशी होगी मुझे। तीन हजार बच्चे इसको देख चुके होंगे तो भी खुशी होगी। ये दोनों चीज जरूर करवा दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं आप सभी से अगली क्लास में। Thank you very much for joining. जय।